Everyone, myself Chaudhary Shabeena. Let's continue with the chapter Current Electricity and Magnetism. Dear बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है Current Electricity. Current Electricity का क्या मतलब होता है बच्चों? करंट का मतलब होता है फ्लो, इलेक्ट्रिसिटी का मतलब होता है इलेक्ट्रिक चार्ज। बच्चों, Current Electricity का मतलब होता है flow of electric charge, flow of electron, electronic charge है, नेगेटिव चार्ज। ठीक है बच्चों, अब हम कुछ पॉइंट्स दिए हुए उनको पढ़ लेते हैं। पहला पॉइंट क्या दिया हुआ है, electricity is produced when electron flow. किसी भी कंडक्टिंग मेटल में जब इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है तभी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। ठीक है बच्चों, अब बच्चों आपके टेक्स्ट बुक में लाइटनिंग के बारे में दिया हुआ है कि लाइटनिंग जब स्ट्राइक करती है तो क्यों वो नीचे की तरफ ही फेस करती है। अब बच्चों, हमारा जो अर्थ है वो पॉजिटिवली चार्ज्ड है और हमारा जो क्लाउड है वो नेगेटिवली चार्ज्ड है। तो इस सिनेरियो में क्या होता है, क्योंकि ये पॉजिटिव नेगेटिव है, मतलब जब हम तूफान आता है या फिर बारिश होती है और जब अर्थ स्ट्राइक, मतलब वो जो बिजली कड़कती है ना बच्चों, तो वो अर्थ की फेसिंग की तरफ इसलिए कड़कती है क्योंकि ये पॉजिटिव है वो नेगेटिव है। अब जब कोई भी चीज़ पॉजिटिव नेगेटिव होती है, अपोजिट चार्जेस होते हैं, तो क्या होता है, वो दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो इसलिए बच्चों क्या होता है, वो डाउनवर्ड अर्थ की तरफ फेस करके स्ट्राइक करता है। अगर वही हमारा अर्थ पॉजिटिव होता और क्लाउड भी पॉजिटिव होता तो जो हमारा जो ये स्ट्राइक है ना बच्चों, वो ऊपर ही जाता, नीचे की तरफ फेस नहीं करता। ठीक है बच्चों, तो लाइटनिंग जो है वो इसलिए होती है क्योंकि जो हमारा अर्थ है वो पॉजिटिव है और जो हमारा क्लाउड है वो नेगेटिव है, इसलिए वो एक दूसरे को क्या कर लेते हैं, अट्रैक्ट कर लेते हैं। पॉजिटिव नेगेटिव ऑलवेज अट्रैक्ट, और अगर पॉजिटिव पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव नेगेटिव है तो क्या करते हैं, एक दूसरे को रिपेल करते हैं। ठीक है बच्चों, अब बच्चों यहाँ पे आप देखो पॉजिटिव नेगेटिव जो है वो क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। अब जैसे ही पॉजिटिव नेगेटिव की तरफ आया, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे फ्लो हुआ, और जब फ्लो हुआ तो यहाँ पे क्या होगा, करंट प्रोड्यूस होगा। यहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। जब भी कोई भी चीज़ नेगेटिव टू पॉजिटिव जाएगा तो क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। अब बच्चों आपको ये समझना होगा कि वायर्स में कैसे कैसे इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है। अभी आपने लास्ट वीडियो में एटम को पढ़ा, अब समझो ये एक एटम है, ठीक है, इसके पास दो इलेक्ट्रॉन है पहले ऑर्बिट में, और एक इलेक्ट्रॉन है लास्ट ऑर्बिट में। ये दो इलेक्ट्रॉन इसमें, एक इलेक्ट्रॉन इसमें, दो इसमें, एक इसमें। अब बच्चों ये जो हमारा प्रोटॉन न्यूट्रॉन है ये पॉजिटिवली चार्ज है और ये जो हमारा इलेक्ट्रॉन है वो क्या है, नेगेटिवली चार्ज्ड है। तो बच्चों ये पॉजिटिव नेगेटिव क्या करते हैं, दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, इसलिए एक दूसरे के साथ में होते हैं। बट बच्चों जैसे कि ये न्यूक्लियस से दूर हो जाता है ये वाला ऑर्बिट, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकलना इजी हो जाता है। तो समझो हमने, अ, इलेक्ट्रॉन, हमने वायर बनाया, हमने इसको कनेक्ट किया सर्किट से। तो जब हमने इसे इलेक्ट्रॉन को सर्किट से कनेक्ट किया तो अब क्या होगा, समझो ये इलेक्ट्रॉन वन है, ये इलेक्ट्रॉन वन क्या करेगा, यहाँ आके बैठ जाएगा इलेक्ट्रॉन टू के पास, ठीक है। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन टू जो है ना वो यहाँ आ जाएगा इलेक्ट्रॉन थ्री के पास, इलेक्ट्रॉन थ्री क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन फोर के पास, और ऐसे ही ये क्या करेगा, कंटिन्यू होते रहेगा। और इसी तरीके से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है किसमें, हमारे कंडक्टिंग वायर्स में, हमारे वायर्स के अंदर। और इसी वजह से क्या होती है, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होते रहती है, इलेक्ट्रिसिटी हमें मिलती है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन फ्लो होता रहता है, ठीक है बच्चों।